नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Punjab में चुनाव से ठीक पहले Punjab के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi अपने बयान को लेकर अब कानूनी पचड़े में फंस चुके हैं। दरअसल Charanjit Singh Channi के बयान पर अब बिहार में एक मुकदमा दर्ज हुआ है। यानी मुश्किलें लगातार पंजाब Congress की बढ़ती दिखाई दे रही हैं। जिस तरीके से Punjab के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi ने उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों का अपमान किया, उन्हें भैया कहा और इतना ही नहीं, ये भी कहा गया कि भैयों को Punjab में घुसने नहीं देना है। हालांकि Charanjit Singh Channi अपने इस पूरे बयान पर कई बार सफाई पेश कर चुके हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों में खासी नाराजगी और गुस्सा अब मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi के बयान पर सामने आ रहा है। और इसी कड़ी में एक सामाजिक कार्यकर्ता तमन्ना हाशमी ने अब Charanjit Singh Channi के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज कराया है। आपको बता दें, Charanjit Singh Channi के खिलाफ बिहार के मुजफ्फरपुर के सीजीएम कोर्ट में ये मुकदमा दर्ज हुआ है और Charanjit Singh Channi के खिलाफ ये मुकदमा मुजफ्फरपुर की ही सामाजिक कार्यकर्ता तमन्ना हाशमी ने दर्ज कराया है। यानी मुश्किलें अब पंजाब Congress की कितनी ज्यादा बढ़ चुकी हैं, अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि दरअसल Punjab के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ पिचानवे, दो सौ पिचानवे के, पाँच सौ चार, पाँच सौ ग्यारह के तहत ये मुकदमा दर्ज कराया गया है। न्यायालय ने इस शिकायत के बाद मुकदमा स्वीकार कर लिया है और इसके साथ ही अब इस पूरे मामले पर जो सुनवाई की तारीख है वो भी तय कर दी गई है। अब 24 फरवरी 2022 को इस पूरे मामले की सुनवाई होगी, जहां Punjab के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi को जाहिर तौर पर जवाब देना होगा। तो Punjab में चुनाव है, 20 फरवरी को मतदान होना है, लेकिन मतदान से ठीक पहले पंजाब Congress के इस बयान ने कहीं ना कहीं Charanjit Singh Channi और पंजाब Congress के पैरों पर ही कुल्हाड़ी मार दी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश और बिहार के जो प्रवासी हैं वो काफी बड़ी तादाद में Punjab में रहते हैं और ऐसे में पंजाबी कार्ड खेलने के चक्कर में Charanjit Singh Channi ने जो बयान दिया है, अब कहीं ना कहीं चुनाव से पहले वो Congress के लिए गले की फांस बन चुका है और उस पर Priyanka Gandhi वाड्रा का मुस्कुराना, तालियां बजाना, वो कहीं ना कहीं उनकी हंसी अब Congress के लिए पूरी तरीके से गले की फांस बन चुकी है। ये तमाम चीजें हैं जो Punjab में लगातार देखने को मिल रही है और जिस तरीके से वहां उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों का अपमान किया गया, उसको लेकर अब एक के बाद एक मुकदमे दर्ज हो रहे हैं। जहां एक तरफ बिहार के मुजफ्फरपुर की एक सामाजिक कार्यकर्ता तमन्ना हाशमी ने Charanjit Singh Channi के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है, तो वहीं दूसरी ओर आपको बता दें Charanjit Singh Channi के खिलाफ BJP यूथ विंग ने भी बिहार के नागरिकों पर बयान देने के मामले में Charanjit Singh Channi के खिलाफ पटना के कदम कुआ थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। तो ये लगातार कानूनी पचड़े हैं जिसमें Charanjit Singh Channi फंस चुके हैं और कहीं ना कहीं चुनाव में ये Charanjit Singh Channi और Punjab Congress को बेहद भारी पड़ने वाला है। हालांकि लगातार Punjab में सियासी बयानबाजी का दौर जारी है। Charanjit Singh Channi ने जिस तरीके से बयान दिया उस पर प्रधानमंत्री Narendra Modi से लेकर BJP के तमाम नेता और खासतौर पर बिहार सरकार में मंत्री और यहां तक कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से भी साफ तौर पर यह कहा गया था कि शायद Charanjit Singh Channi नहीं जानते हैं कि आखिर बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों का Punjab में क्या योगदान रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री ने तो Charanjit Singh Channi और Priyanka Gandhi वाड्रा गांधी परिवार को ये याद भी दिलाया था। फिर चाहे वो गुरु श्री रविदास जी हों या फिर श्री गुरु गोविंद सिंह जी हों, उनका जन्म जो है वो उत्तर प्रदेश और पटना में हुआ है। तो ऐसे में क्या उन्हें भी Punjab से बाहर निकालने का काम Charanjit Singh Channi या Punjab Congress करेगी, ये सवाल प्रधानमंत्री की ओर से दागा गया था। और अब एक बार फिर उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग लगातार Charanjit Singh Channi के इस बयान को लेकर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। हालांकि जिस तरीके से Punjab में सियासत गरमाई हुई है, तमाम पार्टियां एक दूसरे पर वार पलटवार करती नजर आ रही हैं। जहां एक तरफ Punjab के मुख्यमंत्री, चूंकि Punjab Congress शासित राज्य है और एक बार फिर से Congress वापसी करने की तमाम कोशिशें Punjab में कर रही है, इस बीच उनका कानूनी पचड़े में फंसना ये साफ तौर पर बयां कर रहा है कि मुश्किलें कई गुना अब बढ़ चुकी हैं, क्योंकि अलग-अलग थानों में एफआईआर दर्ज हुई है और अब ये पूरा मुकदमा जो है वो कोर्ट तक पहुंच गया है और आने वाले वक्त में कोर्ट इस पूरे मामले पर सुनवाई करेगा। लेकिन वहीं दूसरी ओर जिस तरीके से आम आदमी पार्टी लगातार Punjab में पूरी ताकत झोंक रही है कि किस तरीके से Punjab की सत्ता पर काबिज हो, लेकिन इसको लेकर भी आम आदमी पार्टी के पूर्व सहयोगी और आ, कवि Kumar Vishwas की ओर से जो खुलासा किया गया था आम आदमी पार्टी को लेकर, जिस तरीके से उन्होंने ये बताया था कि आखिर Arvind Kejriwal के Punjab मिशन की हकीकत क्या है, Arvind Kejriwal Punjab को लेकर क्या सोचते हैं, आखिर Punjab को लेकर उनकी मंशा क्या है, ये उन्होंने साफ तौर पर जिक्र किया कि 2017 में जब कवि Kumar Vishwas Arvind Kejriwal के सहयोगी थे, उस वक्त दरअसल केजरीवाल ने Punjab को लेकर क्या उनकी मानसिकता थी, जो कि आज भी वही मानसिकता लेकर Punjab में केजरीवाल आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने साफ तौर पर इस बात का जिक्र किया था कि Kumar Vishwas खालिस्तानी और आतंकियों का समर्थन लेने से भी नहीं चूकेंगे अगर उन्हें Punjab का मुख्यमंत्री बनना है तो।
इस पूरे मामले पर Kumar Vishwas लगातार घिरे हुए हैं। आम आदमी पार्टी लगातार Kumar Vishwas पर निशाना साध रही है और अलग-अलग बयान जो हैं, अलग-अलग टिप्पणी जो हैं वो लगातार आम आदमी पार्टी की ओर से की जा रही है। लेकिन Kumar Vishwas ने जिस तरीके से अलगाववादी और खालिस्तानियों का जिक्र किया है, आपको बता दें अब कवि Kumar Vishwas की सुरक्षा को लेकर एक रिव्यू मीटिंग जो है वो गृह मंत्रालय कर रहा है और माना जा रहा है कि दरअसल अब कवि Kumar Vishwas की सुरक्षा बढ़ाई जाएगी। भारत सरकार से जेड या वाई प्लस सुरक्षा कवर उन्हें दिया जा सकता है, जिस तरीके से उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। तो Kumar Vishwas की सिक्योरिटी को लेकर भी लगातार रिव्यू मीटिंग जारी है, उनकी सिक्योरिटी बढ़ाई जा सकती है। जिस तरीके से उन्होंने बड़ा खुलासा किया है कि आखिर Arvind Kejriwal की Punjab मिशन की हकीकत क्या है, किस तरीके से वो खालिस्तानियों और अलगाववादियों के भी समर्थक हैं और किस तरीके से वो Punjab के मुख्यमंत्री बनने के लिए इनका साथ लेने से भी नहीं चूकेंगे। तो ये Punjab की सियासत है जो लगातार जारी है। एक तरफ Punjab के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi जो पंजाबी कार्ड खेलने के चक्कर में उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों का अपमान कर चुके हैं और उन्हें भैया कहकर जिस तरीके से संबोधित किया गया और ये कहा गया कि भैयों को Punjab में नहीं जगह देनी है और बाद में सफाई पेश की गई कि दरअसल उन्होंने ये संजय सिंह और Arvind Kejriwal जैसे लोगों के लिए कहा था और प्रवासी मजदूरों के लिए उनके दिल में बहुत प्यार है। प्रवासी मजदूरों ने Punjab को बेहतर बनाने का काम किया है, Punjab के विकास में योगदान दिया है। ये तमाम सफाई हैं जो पेश की गई और Priyanka Gandhi वाड्रा की ओर से भी ये कहा गया कि दरअसल उनके बयान का गलत मतलब निकाला गया है। तो इस तरीके की सियासी बयानबाजी का दौर लगातार जारी है। लेकिन अगर Charanjit Singh Channi पर अब एफआईआर दर्ज की गई है, अगर उनके खिलाफ ये मुकदमा दायर हो चुका है, आने वाले वक्त में इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी, तो जाहिर तौर पर उन पर कई धाराओं में ये मुकदमा दर्ज किया गया है, बड़ा एक्शन उन पर लिया जा सकता है, गिरफ्तारी Charanjit Singh Channi की हो सकती है, क्योंकि ये न सिर्फ उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों का अपमान है, ये तमाम उन गुरुओं का अपमान है, तमाम उन स्वतंत्रता सेनानियों, उन योद्धाओं का अपमान है जिन्होंने कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश और बिहार से ताल्लुक रखा है, लेकिन Punjab में जाकर अपनी लड़ाई लड़ी है। तो तमाम लोगों का अपमान जो है वो Charanjit Singh Channi ने किया है और यही वजह है कि इस तरीके से नाराजगी अब साफ तौर पर देखने को मिल रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि Charanjit Singh Channi का ये बयान ही पूरी तरीके से गलत है और बिहार के लोग वहां रहते हैं, Punjab के लोग जो विदेश जाते हैं उनका कामकाज देखते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का जन्म कहाँ हुआ था, इस बयान से उन्होंने अपना ही नुकसान किया है। तो ये साफ तौर पर सियासत है जो उनके बयान के बाद देखने को मिल रही है। लेकिन फिलहाल बड़ी खबर यही है कि एक तरफ Charanjit Singh Channi अब कानूनी पचड़े में चुनाव से ठीक पहले फंस चुके हैं, तो दूसरी तरफ Kumar Vishwas जिन्होंने Arvind Kejriwal के Punjab को लेकर मंसूबों पर सवाल उठाए हैं और कहीं ना कहीं उन्हें पूरी तरीके से बेनकाब किया है, अब उनकी सुरक्षा को लेकर रिव्यू मीटिंग गृह मंत्रालय कर रहा है और आने वाले वक्त में उनकी सुरक्षा में बढ़ाई जा सकती है। फिलहाल आपके इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।